Hello my dear friends, a warm welcome to you on my channel. आज की वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूँ type of customers and account holders in bank. Bank में कितने तरह के कस्टमर होते हैं या तो फिर कितने तरह के अकाउंट्स होते हैं, हमें आज इस वीडियो में देखना है। बट आपको according to NEP syllabus BCom second sem आपको जस्ट चार तरह के अकाउंट्स आपके सिलेबस में दिया है। एक है MINOR ACCOUNT, सेकंड है JOINT ACCOUNT, थर्ड है PARTNERSHIP ACCOUNT, फोर्थ है COMPANY ACCOUNT. ये चार अकाउंट्स आपको इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा। चलिए अपने वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे minor account. Any person below the age of 18 years is considered as minor. So minor account आपको तो MINOR ACCOUNT सभी को पता है। MINOR ACCOUNT मतलब MINOR ACCOUNT उस व्यक्ति का अकाउंट होता है जिसका एज 18 इयर्स के नीचे होती है। जो 18 इयर्स के नीचे रहता है उसे MINOR ACCOUNT एक फैसिलिटी अपने बैंक कस्टमर को देती है। These days many banks offer the facility of opening accounts often called minor accounts, specially designed for children. इस MINOR ACCOUNTS मेन बनाए जा रहे हैं चिल्ड्रंस के लिए, जो छोटे बच्चे रहते हैं उन्हें 18 इयर्स के नीचे जो भी बच्चे रहते हैं उनको ये हर बैंक आज के ज़माने में ये फैसिलिटी दे रही है MINOR ACCOUNT. ये इससे क्या हो रहा है कि कोई भी अपना अकाउंट बना सकता है बैंक में। MINOR ACCOUNT फैसिलिटी से क्या हो रहा है, कोई भी बच्चा, जो बच्चे रहते हैं 18 इयर्स के, जो अकाउंट्स मेंटेन कर सकते हैं, इसलिए एक बैंक अपने कस्टमर को ये फैसिलिटी दे रही है। जो MINOR ACCOUNT की फैसिलिटी अपने कस्टमर को एक बैंक ये दे रही है। जो 18 इयर्स के नीचे रहते हैं उनका अकाउंट MINOR ACCOUNT में आता है। जो 18 इयर्स के ऊपर होते हैं उन्हें मेजर अकाउंट दिए फैसिलिटी बैंक देती है। बट 18 इयर्स के जो नीचे रहते हैं उन्हें MINOR ACCOUNT फैसिलिटी एक बैंक अपने कस्टमर को देती है। ये हमारा था MINOR ACCOUNT. सेकेंड अकाउंट है JOINT ACCOUNT. आपने ये JOINT ACCOUNT भी सुना होगा। जब आप 18 इयर्स के नीचे थे तो आपके डैड के साथ या आपके मम्मी के साथ आपका JOINT ACCOUNT होगा था शायद, तो वही टॉपिक हमें डिस्कस करना है। ये joint account is a bank account that two or more individual share. Joint accounts holders have equal access to all the funds. So joint account क्या है? JOINT ACCOUNT दो लोग मिलके या दो से ज़्यादा लोग मिलके एक अकाउंट क्रिएट करते हैं जिसका नाम JOINT ACCOUNT होता है। ये JOINT ACCOUNT में जो दोनों बंदे जो JOINT ACCOUNT बनाते हैं उनका इक्वल एक्सेस रहता है अपने अकाउंट्स के ऊपर, मतलब इक्वल शेयर रहता है। Signatures of one और और the account holder may be required for transaction carried out through a joint account. So अगर कोई भी ट्रांजैक्शन करना है या तो फिर पैसे विड्रॉ करना है तो दोनों की भी सिग्नेचर होना ज़रूरी रहती है JOINT ACCOUNT में। ये JOINT ACCOUNT भी मेन बनाया जाता है मेन चिल्ड्रंस के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, या तो फिर जो एज हो जाती है ओल्ड, ओल्ड मैन या तो फिर ओल्ड, ओल्ड एज के लिए ये JOINT ACCOUNT रहता है। JOINT ACCOUNT आपने देखा हो वो मेन स्टूडेंट्स के साथ रहता है, अपने पापा के साथ या मम्मी के साथ। ये JOINT ACCOUNT फैसिलिटी बैंक अपने कस्टमर को देता है। जो दोनों की सिग्नेचर हुई तक ये बैंक अपने कस्टमर को पैसे विड्रॉ करने की फैसिलिटी नहीं देता। जब तक दोनों की सिग्नेचर नहीं होती जब तक आप कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते बैंक में। ये था हमारा सेकेंड अकाउंट। थर्ड अकाउंट है PARTNERSHIP ACCOUNT. जहाँ कहीं भी पार्टनरशिप बिजनेस आता है ये अकाउंट खोला जाता है।
देखते हैं चलिए। An account at a brokerage held by two or more people in which each person is equally liable. ये अकाउंट बनाया जाता है दो से ज़्यादा लोगों के बीच में, और जो भी लोग इस अकाउंट के लिए बनाते हैं उनका इक्वली शेयर या तो फिर इक्वली जो पैसे रहते हैं अकाउंट में उन लोग बराबर के हिस्सेदारी रहती है। The account holders may or may not have an written agreement on the rights and obligation each one has it in the partnership account. इसमें क्या होता है, पार्टनरशिप जो बिजनेस रहता है उसके बाद ये अकाउंट बनाया जाता है, बैंक अकाउंट, जिसमें रिटर्न एग्रीमेंट लिखा भी जाता है या तो फिर नहीं भी लिखा जाता। अगर वो जो अकाउंट खोलने वाले हैं वो रिटर्न एग्रीमेंट बना लेते हैं कि मेरा शेयर इतना रहेगा, मेरा मैं इतने पैसे निकाल सकूंगा या तुम इतने निकालोगे, या तो फिर सबका इक्वल राइट रहेगा, वो एग्रीमेंट बना भी सकते हैं या तो फिर नहीं बना सकते, उनके ऊपर वो, आ, उनके ऊपर डिपेंड करता है वो। सो PARTNERSHIP ACCOUNT क्या है, PARTNERSHIP ACCOUNT में आ, जितने भी जो, जो भी पार्टनर्स आते हैं जो PARTNERSHIP ACCOUNT खोलने के लिए, वो सबकी सिग्नेचर रही तक बैंक अपने कस्टमर को पैसे नहीं देता और, आ, सबका हिस्सेदारी इक्वल रहती है। अब आपके माइंड में डाउट होगा कि JOINT ACCOUNT और PARTNERSHIP ACCOUNT एक ही है, नहीं, ये दोनों अकाउंट अलग है। JOINT ACCOUNT क्या होता है, JOINT ACCOUNT अपने रिलेटिव्स के साथ या तो फिर अपने पेरेंट्स के साथ खोला जाता है, बट PARTNERSHIP ACCOUNT बिजनेस करने के लिए बनाया जाता है, बिजनेस पार्टनर्स के लिए। एंड द लास्ट अकाउंट जो आपका syllabus में है, company account. Company account, A company bank account is bank account that's used for company's transaction rather than personal finances. So company account बनाया जाता है कंपनी के ट्रांजैक्शन के लिए, ना कि अपने पर्सनल यूज़ के लिए। पर कंपनी का ट्रांजैक्शन क्या होते हैं, किसी को पे करना रहता है या तो फिर किसी से पेमेंट आनी रहती है, तो वो सारे ट्रांजैक्शन एक बैंक मेंटेन रखता है कंपनी के through. It can be open in the name of the company allowing payments to be made and received using the company's name. जैसे मैंने बताया ये अकाउंट खोला जाता है कंपनी के नेम पे। अब जैसे फॉर एग्जांपल मेरे कंपनी का नाम है एक्स वाई जेड, या तो फिर हॉरिजॉन कंपनी ले लीजिए, हॉरिजॉन कंपनी मेरे कंपनी का नाम है, तो कंपनी के नाम से मैं जाके बैंक में अकाउंट खोलूंगा और जो भी ट्रांजैक्शन होंगे वो कंपनी के नाम पे ही वो ट्रांजैक्शन होंगे। जो भी मैं गुड्स खरीदूंगा या तो फिर गुड्स मेरे बेचेंगे, जो मेरे पेमेंट आएगा सारा कंपनी के नाम पे ही आएगा। ये इंडिविजुअल बंदे के नाम पे, मेरा नाम, जैसे मेरा कंपनी का ओनर मैं हूँ, मेरे नाम पे नहीं आएगा, कंपनी के नाम पे ये सारे ट्रांजैक्शंस होंगे। सो ये अकाउंट होगा COMPANY ACCOUNT. सो, मैंने आपको इस वीडियो में चार तरह के अकाउंट बनाए बताए। जैसे फर्स्ट में मैंने बताया MINOR ACCOUNT, सेकंड बताया JOINT ACCOUNT, थर्ड बताया PARTNERSHIP ACCOUNT, फोर्थ बताया COMPANY ACCOUNT. ये चारों टॉपिक आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। क्लियर हो गए हो तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल को अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। मैं B.COM 2nd SEM NEP syllabus start कर दिया था। Law and practice of banking के मेरे दो चैप्टर अपलोडेड भी है, वो सारे के सारे चैनल में हैं, आप जाकर देख लीजिए। और ऐसे वीडियोस आते रहेंगे, सो चैनल को जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.